नमस्कार साथियों, एक बार पुन है, आपके सम्मुख, आपका अपना ही योग गुरु उमेश जोसी, ओम नमो भगवते वाशुदेवाए, दिन मंगल हो, सुब मंगल हो, और राधे राधे आपको हरी ओम तस्ष्यत, साथियों, आज का विसे हैं, उस विसे के अंतर्गत आज हम सरुपरतम पहले कपाल भाति प्रणयायं की बात करेंगे, उसके तदर्प्रांथ, दो वस्ताय हम भ्राम्री गुंजन की करेंगे, चली चल में चरचा करते हैं कपाल भाति travaille कें पैंग लोगों ने अगर जब आरंब करते हैं तो उसमें एक Sat Car nei प्रिया होती है उसके अंतरगत कपाल भातिजल गपाल पाथञते वित कुझ्अ करते हैं उसके बाद हम लोग बिदिंग इस तेसे पानी को बाहार निकालते हैं जब जलने ती करते हैं तो उस क्रिया के बाद लजल कपाल्भाती प्रणायम के अर्थ है जिस तरह हम लोग मंदिर में जलाते हैं दिया और बाती तो उससे क्या होता है कि पूरा का पूरा हमारा जो घर है वो मंदिर में तब्दील हो जाता है वहां का वातावरण आध्यात्मिक हो जाता है परमात्मा के साथ एकाकार करने वाली अवस्ता के साथ सल्लगन हो जाता है उसी तरह कपाल भाती क्या है कि हमारे आंत्रिक अंगों को प्रकाशत करती है और आजकल सबसे जादा जो प्रॉब्लम है मोटापा भी दूर होता है और इस क्रिया को करने के लिए जब हम इस अभ्यास करते हैं तो आपको सिर्फ ब्रित को आउट करना है ब्रित स्वते ही इन ह और एक सेगंड कम से कम एक स्टॉक में लगाए जब आप व्रित को छोड़े जैसे कोई चीच फश जाती है ना आख में तो उसको कैसे कंठ से आपके आवाज आती कम से एक सेगंड लगे एक स्टॉक में और इस अभ्यास को भी आप 5 से 7 या 7 से 11 मिन तक लगाता आर कर सकते साथ हो इस अभ्यास में भी आप ज्यान दरा एट सकते हैं अंसराम फॉक्त ऊजिस मुद्रा को आप सहे बानते हैं सरन मांगे तो ग्auen मुद्रा में आपको चार्चा ने रंतर हो रही है तो ग्शान दोलब में ताम अभर को सीधा कर लें के घर्दन को सीधा कर लें दोनों क तो वही खचाओ इस अभ्यास के माध्धम से पाचन तंत्र मात है और पाचन तंत्र में आप समझ रहे हैं क्या क्या चीज़े एक पेडू प्रदेश है जहां पर स्वाधिस्टान चक्र विद्यमान है और दूसरा मनिपुर चक्रे नाभी के समीप जहां पर अगनी तक विद् अगर हम धारन करते तो वह सुपाच्य हो जाता है वहां पर अगनी तक पर निरंतर विद्यमान नहता है तो चली एक बार पुन्हें आपको फिर बता रहा हूं इसको कैसे कर रहा है सामान में हम लोग बैठेंगे मुस्कुराते विए इस अभ्यास करेंगे पंच से आवाज कर लें इस वभाग्य है प्रमात्मा का यह माध्यम है आजकल की सैटेलाइट का मीडिया का कि हम लोग बड़ी ही सहस्ता के सांथ एक दूसरे के सम्मोग प्रेसित हो सकते हैं प्रस्तुत हो सकते हैं चले इक बार पुन हैं आपको बता रहा हूं इस क्रिया को करेंगे किसी भी अच्छाई को अगर आपने धान करना है तो 21 दिन तक जाए अगर ग्यानमुद्रा की आपको अनुभूती लेनिया तो 21 दिन तक लगाता है इसका कोई भी जब अभियास कर रहे है ध्यानात्मक तो उस क्रिया में इस अवस्ता का निरंतर अभियास करेंगे तो 21 दि किसी भी अच्छाई को धान जायें अगर किसी भी बुराइब को तरना है तो वही नेम आपके अंदर लगता है कि आप 21 दिन तक ऊसस्तान तक जाये लेकिन जब आप योगात्म कि समंध के साथ जोड़ते हैं आत्मिक अनुभूतियों के साथ जोड़ते हैं तो इसकारात्म को हैं कि आपके अधर मोस्तितग को परढ़ाइन वेकं आपके अंदर स्धिति तिती को पर्धार्टे रहे तो साथियों चलिए चर्चा आगे की और बढ आते हैं सहस्तम भाव से कमर को सीधा कर लें जया हैं को सामने की ओनिया दोलों कंदों को पीछे की अर्वल में और ज्ञान मुद्रा में आप लोग बैथें और मुस्कुराती हुई अवस्ता में थोड़ी देर कपाल भाती क्रिया का हम लोग प्रणायम का हम अभ्यास कर रहे हैं तंठ से ब्रित को आउट करते हैं एक हलका सा आवाज इस पंदन सुलाएं देता है एक सेगंड कम से कम एक स्टॉक में लगे चलिए कुछ देर करते हैं कुछ समय इस अभ्यास को विकल मुस्कुराते हुए करें साथियों यह कपाल भाति क्रिया है एक अच्छा अकल्पनिय प्रणायम है आपके आंत्रिक अंगों को तकाशित करता है आरुग्यता प्रदान करता है आपके अंदर ओज लाता है तेज लाता है आपके मुखमंडल में आपको प्रस्तुत करने की छमता को व्यक्त करता है कि हमारा जो प्रजेंटेशन हम अपने आपको व्यक्त करते हैं तो हमारा चेहरा ही सब कुछ मैया कर देता है अगर हमारे सरी में कई पर खिचाओ है तनाओ है तो वो चहिरा आपको प्रस्तुत कर देगा, इसी तरह जब आप प्रणायम कर रहे हैं, क्रियाओं को अपने धारण कर रहे हैं, तो आपके मुकमंडल में प्रकास आएगा, एक प्रस्तुत आएगी, आप एक अलग प्रतिविम्ब अपना प्रस्तुत करेंगे, आप पही पर अगर आप साथ हिस्टो कर रहे हैं, तो उसके बाद तीन से पाँच डीब बिद करेंगे, सरव परतम जब हमारी चर्चा हुई थी, तो मैंने दीरगिस्वास प्रणायम को बताया था, तो वास्तिक प्रणायम दीरगिस्वास प्रणायम ही है, लेकि उसके बिविन प्रणा अगर को शांत हो जाएं, अगर जिस तरह आपके फिर से 40 से 50 स्टॉक हो जाते हैं, या आप नेरंतर अभ्यास करें, तो 60 स्टॉक आपके हो रहे हैं, तो फिर लंबी गहरी सासों को लें, कम से कम तीन से पाँच डीब बिद करें और इस क्रम को आप पास से साथ मिनट तक साथ करम कर सकते हैं, ग्यारा कर सकते हैं, अपनी छमतानुशा, तो चलिए आप आगे की चर्चा करते हैं, ऐसा अकलपन ये प्रणायम, जो आपके अवसाद को, आपके प्रमाद को, और आपके ब्रमांड को, इन दो नकारात्मक इस्तितियों को दूर करता है, आलर्ष, प्रमाद, आउशाद, और उसके अत्रिक तो ब्रमांड रूपी अवस्ता को जागरत करता है, क्योंकि ब्रमांड में सिव वे दिमान है, ब्रमांड में संपून, चराचर, जगद वे दिमान है, तो एक बहुत अकलपनी अभ्यास, ब्रामरी प्रणायम, रामरी उदगीद भी से कहते हैं, तो इसकी परथम अवस्ता के हैं, परथम अवस्ता में आपको सामान ने अवस्ता में वेठने हैं, आपको को सहस annual भाव से बंग करने हैं, और लबी गहरी सांसर लेनी हैं, और मान्सिक रूप दिएक थार आपकर वॉम का बढ़ी इसकी दूसरी अवस्ता होगी, पूर्ण अवस्ता में हम लोग पहली अंगली माथे में रखने, तीन से आखो को बंकरते हैं और उठे से कान को बंकर लेते हैं, और स्वयंग के अंदर अर्जित करें उस गुण्यन को सुनते हैं, और आपको वाइब्रेशन बहुत सुन्दर ह लगा आप ज़यों जागहर्थ होंगे सिस्टम हाप नर्वर्वस सिस्टम है इसके इंतर कट्ches विद्यमाल्य हों अजआ हैं पलती हैं परगा सिर्चा में आगक किरते हों पहले आःम से मुष्कुराते करें सेहस्तम भाव से मुश्कुराते वे और आखों को सेहस्तम भाव से बंद दिरेंगे और थर्ड आई पर अपना ध्यान लगाएं लंबा गहरा सांस लेंगे पहली अवस्ता हम लोग कर रहे हैं भ्रामरी प्रणायम की कर दो अबाई कर दोगाएं बंद वहाएं प्रणायम का लेचाव में लाव प्रणाव हैं ल्रामरी बंद बंद मेंद व्राव यहाज़ श्रा इर में वहाएं लोगाएं रहाएं प्राव से लोग। पूम। इस तरह ज़र आप 5-7 बार सरव पर तम आरंब जब कर रहे हैं, उस समय कर सकते हैं, उसके माद 11 बार, और ध्यान थायद आई पर रहे, आपके आज्या चत्र पर, और मानसिक रूप से आप प्रणावक्षर ओम का गुंजन कर सकते हैं, यह प्रामरी प्रणायम की पहली अवस्ता थी, ब्रामरी गुंजन हम कर रहे थे, और मन को शान्त करता है, आपके अंदर इस्थित, कई बार हम लोग विचलित हो जाते हैं, मानसिक अस्थिर्ता हमारे अ आजाती है, तो उस मानसिक अस्थिर्ता को भी दूर करता है, और हम बीज मंत्र कर रहे हैं, प्रणावक्षर ओम का उचान कर रहे हैं, मानसिक रूप से तो ओम तो सरवेशर है, ओम समाधान है, ओम एक सक्ती है, इस तरह का बीज मंत्र है, चलिए, इसकी पूर्ण वस्ता कर हमान के पहली माथे में रखते हैं रखते हैं रखते हैं। तीन को बन कर लेते हैं रखते हैं। कर ले release. अब स्वासीत characterize वे सामान को भ्रम्च और तो उसी अवस्ता को हम लोग बंद आखों से और बंद कानों से और अपने अंदर आत्म साथ करेंगे उस संगीत को उस वीज मंत्र को उस ढमर को जो हमारी मानसिक द्रमांड की समस्षक्तियों को जागरित करने में साहिता प्रदान करेगा। और हमारे अंदर वही आनन्द रस जिसकी खोज में हम, जब हम आध्यात्म की दृष्टी में कदम रखते हैं, जब हम योग की सीड़ी में कदम रखते हैं, तो इसी रस को खोजना आरंब करते हैं. चले, पहली अंगली माथे में तीन से आखे बंद और अंगुठे से कान को बंद करेंगे, लंबा गहरा सांस लेंगे, और इसी तरह से इस अभ्यास को भी आप एक ग्यारा बार कर सकते हैं, बीब ब्रिद भरें. इस तरह से इस अभ्यास को आप एक ग्यारा बार कर सकते हैं, चलिए आज की इस बिसे को एक बार पुन है पुल्रावृत करते हैं, जैसे जो फाइनल अवस्ता है, इसको भी आप एक ग्यारा बार करिएगा, साथियों, आज का जो टॉपिक था, पहले सर उपर था, हमने कप इस अवस्ता को आप 11 बार कर सकते हैं, और ब्रामरी कुंजयन आपके मन में चले, संगीत मदूर होना चाहिए, कंठ से आपकी सरसुती जो विदिमान है, उसका स्वर सुरीला होना चाहिए, कोसिस करना है, प्रियास करना है, अपने अंदर के संगीत को उत्पन्य करना है, सा इसलिए अंक में हम अन्य प्रणायमों की बात करेंगे, इसी के साथ आपको मेरा पुन है प्रणाम, प्राधिरादे, ओम नमो भगवते वाशुदेवाय, हरी ओम तश्यत